Well so hello guys, welcome back to the video. ये चल रही है हमारी ब्लेंडर मॉडिफायर्स, डिफॉर्म मॉडिफायर्स की सीरीज, जिसमें हमने अभी तक इतने मॉडिफायर्स कवर कर लिए हैं। हमने पिछली वीडियो एंड करी थी सिंपल डिफॉर्म मॉडिफायर पे। आज हम स्मूथ मॉडिफायर पढ़ने वाले हैं। एक ज़बरदस्त मॉडिफायर है, ठीक है। सो, क्या होता है स्मूथ, तो देखते हैं। हम बेसिकली अब तक क्या करते आ रहे हैं, हम करते आ रहे हैं कि हमारे पास एक लो पॉली है, उसको हम सेट स्मूथ करते हैं तो एक एक मैश जो था वो लो पॉली बन जाता है, ठीक है। अब इसको हमें सॉलिड या मतलब एक परफेक्ट एजेस के लिए हम क्या करते थे, हम लेते थे सब डिवीजन सरफेस मॉडिफायर, ठीक है। इसकी शेप में थोड़ा चेंज होता था, हम लूप कर दे देते थे, तो लूप कर देते थे तो उससे क्या होता है कि सारे एजेस जो है, जैसे कि अभी लो पॉली है, हम लूप कर दे देते थे कुछ इस तरह से, तो ये वापस अपनी शेप में आ जाता था विथ एजेस, ठीक है। तो अब तक हम ये कर रहे थे कुछ इस तरह से ये। एंड जैसा हमें पॉलीगॉन चाहिए या जिस तरह से हमें शेप शेप्स या एजेस चाहिए, हम उतने लूप कट्स लगा के जो इसे शेप को ट्रांसफॉर्म कर लेते थे, ठीक है। तो ये सब तो आपको पता ही है। ओके, सो आज हम क्या नया सीखेंगे, आज हम सीखेंगे कि एक कॉम्प्लेक्स वर्क को कैसे हैंडल किया जाए, ठीक है। या हम सब समटाइम्स बेवल लगा देते थे कि बेवल से स्मूथ हो गए एजेस और यहाँ से ऑफसेट अमाउंट हम जो इंक्रीज डिक्रीज कर लेते थे, तो एक परफेक्ट हमारे पास शेप आ जाता था, ठीक है। ये अब तक हम कर रहे थे। ओके, सो आज हम क्या करने वाले हैं, आज हम देखने वाले हैं कुछ अलग, ठीक है। ये मेरे पास बाय डिफॉल्ट एक स्फीयर है, ठीक है। इसको स्मूथ करेंगे तो वो स्मूथ ही होगा, ठीक है, तो वो कोई दिक्कत नहीं है। हाँ, तो मैं ये कह रहा था कि हमने डिस्प्लेस मॉडिफायर इस पर ऐड किया, एक टेक्सचर ऐड किया न्यू, ओके, टेक्सचर प्रॉपर्टी पे आ गए और हमने टेक्सचर ले लिया फॉर सपोज मार्बल टेक्सचर, ठीक है, या हम ले लेते हैं नॉइस टेक्सचर, जो भी टेक्सचर आप आपकी मनपसंद टेक्सचर को आप यहाँ से ले सकते हो, ठीक है। यहाँ से आप डेप्थ वगैरह इंक्रीज कर पाओगे, डिक्रीज कर पाओगे, ठीक है। तो अब मैं क्या बोल रहा हूँ कि अगर मैं इस पर डिप्लेस ये ये करूँ, इस पर स्मूथ मॉडिफायर अप्लाई करूँ, शेड स्मूथ कर दूँ, ठीक है, तो ये लो पॉली बन गया। अब इस पर जो है डी वो करना कितना मुश्किल हो जाएगा हमारा सब डिवीजन सरफेस लगाना, ठीक है, क्योंकि इसके कितने नंबर ऑफ वर्टाइसेस, एजेस या वायर फ्रेम मोड में आपको देखो तो कितने नंबर ऑफ जो है लूप्स बने हुए हैं, तो ये एक कॉम्प्लेक्स वर्क हो जाता है हमारे पास, ठीक है। तो सेट स्मूथ कर देंगे तो वो नहीं हो पाएगा। आप आप कहोगे कि यार हम दूसरा टेक्सचर ले लेंगे, और दूसरे टेक्सचर में भी सेम सेम चीज़ें आपको जो है दिखाई देगी, लाइक फॉर सपोज वुडन लिया या स्काई लिया, क्लाउड्स लिया, ठीक है। तो आ, सब में यही चीज़ एक मेन प्रॉब्लम बनी हुई है। तो क्या करोगे आप, इसलिए हम जो है स्मूथ मॉडिफायर का यूज करते हैं। जैसे हमने किया स्मूथ पे क्लिक और अब मैं करूँ शेड स्मूथ, तो ये एक स्मूथ जो है हमें मॉडिफायर देखने को मिलता है मैश पे।
ओके, तो यहाँ से भी आप जो इसकी साइज इंक्रीज या डिक्रीज या चेंजेस कर पाओगे। ओके, और आप टेक्सचर चेंज कर सकते हो। और अभी हमने कौन सा चूज किया था, मैजिक टेक्सचर ना, ये सो स्मूथनेस प्रोवाइड करता है, ठीक है। तो हमारा जो कॉम्प्लेक्स वर्क था वो कहीं ना कहीं इजी हो गया इसके थ्रू, राइट। ये ओके, यहाँ से आप डेप्थ इंक्रीज कर पाओगे, डिक्रीज कर पाओगे इसकी, ठीक है। तो ये हमारा जो काम था, लाइक हमारा पॉली जो था पहले, वो एक स्मूथ बन गया, ठीक है। तो ये आ, काम होता है हमारे स्मूथ मॉडिफायर का, कुछ इस तरह से। और आप यहाँ पे इसको टेक्सचर या कलरिंग कर सकते हो। यहाँ पे आ, ये मैंने न्यू टेक्सचर ऐड किया। बेसिकली गाइस मेरा सी पी यू थोड़ा सा स्लो है, इसमें ग्राफिक कार्ड नहीं है, इसलिए कभी कभार जो है ये थोड़ा सा लैग होता है, बट ठीक है। ये आप यहाँ से कलर चूज कर सकते हो। फॉर सपोज मैंने किया रेड, ठीक है। एंड हम आ गए हमारे व्यू पोर्ट में, रेड कलर इस पर अप्लाई हो गया। Let me enable the scene, sorry guys, यहाँ पर हमने इसकी ओपेसिटी, वर्ल्ड ओपेसिटी इंक्रीज कर दी, ठीक है। तो हमारा सीन कुछ इस तरह से दिखाई दे रहा है हमें। ओके, यहाँ पर भी एक ऑप्शन होता है जिसके थ्रू से आप वर्ल्ड की ओपेसिटी इंक्रीज डिक्रीज करोगे व्यू पोर्ट की। ओके, तो यहीं कहीं था, मैं वही ढूंढने की कोशिश कर रहा हूँ। ओके, सो यहाँ पे एक व्यू पोर्ट आ गई, उससे भी आप जो है बैकग्राउंड जो है विजिबल कर सकते हो, ठीक है। और ये यहाँ से एक शॉर्टकट है, यहाँ से, ठीक है, यहाँ से तो कर सकते हो। और यहाँ से टेक्सचर ले सकते हो जो आपके पॉली को इफेक्ट करे, आपको विजिबिलिटी प्रोवाइड करे, ठीक है। सो ये कुछ इस तरह से बन गया है। सो यही मैं आपको दिखाने वाला था कि स्मूथ मॉडिफायर कैसे वर्क करता है। I hope guys आपको समझ में आया होगा। पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल then keep practising. और ये सारे टेक्सचर्स अप्लाई करके देखिए।